भाजपा के सदस्यता अभियान के तहत पूर्व मंत्री और भाजपा सांसद अनुराग ठाकुर ने हिमाचल का दौरा किया है। अनुराग ठाकुर ने धर्मशाला में आयोजित बैठक में पार्टी पदाधिकारियों के साथ संगठन की मजबूती को लेकर चर्चा की और नए सदस्यों को पार्टी का पटका पहनाकर संगठन में उनका स्वागत किया। इस दौरान अनुराग ठाकुर ने कहा कि अभी तक पूरे भारत में दो करोड़ चालीस लाख सदस्यों ने भाजपा की सदस्यता ग्रहण की है। अनुराग ठाकुर ने कहा कि छह साल पहले भारत में अठारह करोड़ लोगों ने भाजपा की सदस्यता ग्रहण की थी और भाजपा को सबसे बड़ी पार्टी बनाया था।
भारतीय जनता पार्टी ने सदस्यता अभियान की शुरुआत 2 सितंबर को की। मुझे बताते हुए प्रसन्नता है कि हमने कीर्तिमान स्थापित किया। मात्र आठ दिनों में दो करोड़ से ज़्यादा सदस्यता भारतीय जनता पार्टी ने कर दी। और अगर आप पिछले कल तक का आंकड़ा देखेंगे तो लगभग दो करोड़ चालीस लाख से ज़्यादा सदस्य भारतीय जनता पार्टी के बन चुके हैं। आज से छः साल पहले जब सदस्यता अभियान हुआ था, तब 18 करोड़ सदस्य बनाकर दुनिया का सबसे बड़ा राजनीतिक दल भारतीय जनता पार्टी बन गई।
हिमाचल सरकार पर भी इस दौरान अनुराग ठाकुर ने निशाना साधा। उन्होंने कहा कि हिमाचल प्रदेश पर साल 2021 में इकसठ हजार करोड़ का कर्ज था, लेकिन अब हिमाचल पचानवे हजार करोड़ रुपए के कर्ज के तले है। अनुराग ठाकुर ने कहा कि पिछहत्तर साल में जितना कर्ज हिमाचल ने लिया था, उसका 50 प्रतिशत कर्जा मात्र डेढ़ साल में ही सुक्खू सरकार ने ले लिया है। उन्होंने कहा कि हिमाचल में आर्थिक कुप्रबंधन है और ये दिखाता है कि हिमाचल प्रदेश कांग्रेस सरकार के राज में दिवालिया होने की कगार पर है।
लगभग इकसठ हजार करोड़ रुपए के कर्जे से, यानी कि मार्च 2021 में इकसठ हजार करोड़ का कर्जा था, आज आप पचानवे हजार करोड़ के कर्जे पे। आप कल्पना कीजिए कि जितना पचहत्तर साल में कर्जा लिया गया उसका पचास फीसदी कर्जा केवल डेढ़ साल में ले लिया। क्या स्थिति होगी हिमाचल प्रदेश की? ये आर्थिक कुप्रबंधन जो है ये उस और इशारा कर रहा है कि संभले नहीं तो हिमाचल को ले डूबेंगे। जो हिमाचल कभी मॉडल स्टेट के रूप में आती थी भारतीय जनता पार्टी की सरकार के समय, आज वो स्थिति हो गई है कि आर्थिक कुप्रबंधन के कारण दिवालियेपन की ओर हिमाचल प्रदेश अग्रसर है।